नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने इस चैनल पे, इस प्लेटफॉर्म पे। तो मैं आज आपके लिए एक स्पेशल क्वेश्चन लेके आया हूँ, जिसकी जरूरत आपको पेपर में तो ये क्वेश्चन पूछा जाता ही है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। और इसके अलावा जब अपन मार्क्स निकाल रहे होते हैं, नेगेटिव मार्किंग में अपन नंबर कैसे निकालें, वो जब अपन नंबर निकालते हैं तब भी इसकी जरूरत अपने को पड़ती है। तो बहुत सारे बच्चे इसको ऑप्शन से करने की कोशिश करते हैं, तो मैं आपको इसको सिंपल ट्रिक सिखाता हूं कि फटाफट इस टाइप के क्वेश्चन को अपन कैसे कर सकते हैं। देखिए, अपने सामने एक क्वेश्चन है कि किसी 100 प्रश्नों की परीक्षा में प्रत्येक सही उत्तर के 4 अंक मिलते हैं। ठीक है, प्रत्येक सही उत्तर के कितने मिल रहे हैं? 4 अंक, मतलब 4 नंबर का एक प्रश्न है और प्रत्येक गलत उत्तर का एक अंक काट लिया जाता है, जिसे अपन कहते हैं नेगेटिव मार्किंग। नेगेटिव मार्किंग कितनी है? 1/4 है। देखिए, उस परीक्षा में किसी विद्यार्थी ने सारे प्रश्न हल किए और 335 अंक प्राप्त किए, तो उसने कितने प्रश्न सही हल किए? क्या पूछ रहा है अपन ने? अपने से राइट आंसर पूछ रहा है। राइट आंसर कितने हुए वो हमसे पूछ रहा है और अपने को ऑप्शन दिए हुए। देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन को अपन सिंपल बिना पेन उठाए डायरेक्ट अपन कैसे कर सकते हैं वो आज अपन सीखेंगे। देखो दोस्तों, मैं ऐसे मान लेता हूं कि इसके मैक्सिमम नंबर कितने आ सकते हैं कि 100 क्वेश्चन की परीक्षा है, सारे क्वेश्चन अगर ये सही करता तो इसके नंबर कितने आते हैं? 400। कितने नंबर आते हैं? 400। मैक्सिमम नंबर कितने आ सकते हैं? 400। अब देखिए, अगर ये एक भी क्वेश्चन गलत कर देना तो इसके नंबर कितने आएंगे? इसके नंबर 399 आएंगे क्या? 399 आएंगे क्या? नहीं आएंगे, 399 नहीं आएंगे। तो अब देखिए, अगर ये एक भी क्वेश्चन गलत करेगा ना तो उसके 5 नंबर कटेंगे। 5 कैसे? 4 तो जो सही क्वेश्चन के नंबर थे ना, जो हमने पहले ही जोड़ लिए कि इसने सारे क्या किए हैं, सही किए, वो नहीं आएंगे। और एक गलत का घर से चला गया, मतलब अब ये एक भी क्वेश्चन गलत करेगा तो इसके कितने नंबर कटेंगे? 5 नंबर। तो मैक्सिमम नंबर कितने आ सकते थे? 400 आ सकते थे। आए कितने? 335 आए। कटे कितने? 65। एक गलत का कितना कट रहा है? 5। तो कितने गलत किए? 13। 13 क्वेश्चन इसने गलत किए, सही कितने किए? 87। देखिए कितना आसानी से अपन ने इस टाइप के क्वेश्चन को कर लिया। तो आगे से अपन डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं जी? हमने देखा 400, 400 में से मैंने 335 घटाया, कितने कट गए? 65 कट गए। कितने कट गए? 65। एक गलत के कितने कटेंगे? 4 और एक 5 कटेंगे। 5 क्यों? क्योंकि 4 तो हमने पहले ही जोड़ के रख रखे हैं, वो अपने नहीं आएंगे। और एक कौन सा कट गया? गलती का। तो हर गलत क्वेश्चन के कितने नंबर कट गए? 5। तो गलत कितने हो गए? 13। और सही कितने हो गए? 87। तो अपने जैसे आरपीएससी का एग्जाम होता है उसमें नेगेटिव मार्किंग कईयों में एक बटा तीन होती है। इसमें क्या हो गया, अगर तीन नंबर का एक क्वेश्चन है तो वो अपने कितने नंबर ले जाएगा, चार नंबर ले जाएगा। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन अपन और फटाफट इसी टाइप का समझते हैं। किसी सौ क्वेश्चनों की परीक्षा में प्रत्येक सही उत्तर के कितने अंक है, तीन है, इस बार तीन है, और प्रत्येक गलत उत्तर के कितना अंक काट लिया जाता है, एक अंक काट लिया जाता है। ठीक है, उस परीक्षा में किसी विद्यार्थी ने कितने करे, अटेम्प्ट ही पिचहत्तर किए, इस बार इसने पूरे सौ नहीं करे, अटेम्प्ट कितने करे, पिचहत्तर। तो देखो मैक्सिमम संभावना क्या बनती है कि इसने जितने करे पिचहत्तर के पिचहत्तर क्या हो जाए, सही हो जाए। तीन सौ नंबर तो इसके आ ही नहीं सकते, इसके अधिकतम कितने नंबर आ सकते हैं, दो सौ पच्चीस। अब एक भी गलत करेगा तो कितने अंक कटेंगे, एक भी गलत करेगा तो चार कटेंगे। कौन से, तीन तो हमने पहले ही जोड़ लिए, वो नहीं आने, और एक कट जाएगा गलत का। ठीक है, तो कितने आए इसके, इसके आए वन नाइनटी थ्री। कितने कट गए, सात और पच्चीस कट गए बत्तीस। एक के कितने कट रहे हैं, चार, तो कितने गलत है, आठ तो इसके हैं रॉन्ग, और राइट कितने हैं, बचे हुए सारे राइट। पिचहत्तर में से आठ घटाइए, पिचहत्तर में से आठ घटाइए, कितना आ गया, सिक्सटी सेवन। तो अपन चेक भी कर सकते हैं। देखो सड़सठ को मैंने तीन से गुणा किया, कितना आ गया, एक सौ अस्सी, दो सौ एक, ठीक है। और फिर आठ को एक से गुणा किया, ये घट जाएगा नेगेटिव वाला, तो चेक करके देखा तो एक सौ तिरानवे अपना आंसर सही है। तो ऐसे ही अपन छोटे-छोटे क्वेश्चन की ट्रिक्स, ऐसे छोटे-छोटे वीडियो लेके आते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे इस प्लेटफॉर्म पे। Thank you. जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।